अब तुम्हें ससुराल में नहीं रहना चाहिए, तुम मायके शिफ्ट हो जाओ, ऐसा बोलते हैं।
So hey guys welcome back to our new blog. तो अभी मैं हूँ छत पर और मैं आई हूँ यहाँ पर सनबाथ लेने के लिए। और आज मुझे थोड़ा बहुत बुखार भी लग रहा है, वैसे आपको मेरे फेस से नहीं लग रहा होगा, बट आज मुझे फीवर भी हो रहा है अभी थोड़ा बहुत। तो अभी मैं यहाँ पर आई हूँ सनबाथ लेने के लिए। तो आप देख सकते हैं कितनी तेज़ धूप हो रही है। और जैसे कि आज संडे का दिन है तो आज हॉलीडे है, तो आज कहीं बाहर जाने का प्लान भी है। लेकिन ये फीवर की वजह से थोड़ा अच्छा कम लग रहा है, लेकिन जाना तो है क्योंकि फिर वन वीक के लिए फिर आप कहीं नहीं जा सकते। तो आज हॉलीडे है तो आज जाएंगे कहीं बाहर और जहाँ जाएंगे वो आपको दिखाएंगे, तो आप लोग ब्लॉग को कंटिन्यू करिएगा। तो अभी मैं हो चुकी हूँ तैयार और मैं और दीदी अब जाने वाले हैं मार्केट। तो ब्लॉग को कंटिन्यू करिए और आपको भी दिखाएंगे कि हम कौन सी मार्केट जा रहे हैं। तो अभी चलते हैं।
I got you and your vibes in my mind. I can't get 'em out. No matter how hard I.
हाँ उधर चलो,
उस तरफ चलिए, उस तरफ।
इस तरफ चलते हैं पहले।
तो ये है हमारे सागर का सबसे अच्छा मार्केट। तो यहाँ पर अभी हम लोग पहुँच चुके हैं और अब शॉपिंग स्टार्ट कर रहे हैं।
मुझे लग रहा है उन्हीं का वहाँ है। ये वाली
डेढ़ सौ रुपये का ना, अच्छा लग रहा है।
तो कल मार्केट से आने के बाद मेरी तबीयत का, काफ़ी ख़राब हो गई थी, मतलब फीवर ज़्यादा हो गया था, तो जिस वजह से फिर आगे का ब्लॉग मैंने कंटिन्यू नहीं किया। और आज अगले दिन मैं शूट कर रही हूँ। और फिर मैं कल गई थी, मैंने अपना चेकअप भी कराया और अपने लिए दवा लेकर आई हूँ। और अभी आज सुबह के दस बज रहे हैं, तो आज मैं अपने इंस्टीट्यूट भी नहीं गई और अभी मुझे अपनी मॉर्निंग की मेडिसिन भी लेनी है। तो पहले मेडिसिन खा लेते हैं, फिर आगे बात करते हैं। तो मैंने अभी अपनी दवाई खा ली है और अब आगे बात करते हैं। पिछली कई वीडियोस में आप लोग मुझसे बार बार पूछते थे और पहले की जो मेरे कुछ महीने पहले की वीडियोस भी हैं उन, उनमें भी बहुत लोगों ने कमेंट्स में पूछा कि आप अभी कहाँ रहते हो, ओमी जी के जाने के बाद आप अपने ससुराल में रहते हो या मायके में रहते हो, और आप अभी क्या करते हो, या फिर आप मतलब आप फिर अपना जो भी मतलब फाइनेंशियली आप अपने आप कैसे क्या मैनेज करते हो तो ये सारे क्वेश्चन थे जो आप लोग मुझसे बार बार पूछते थे। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इन जवाबों के आंसर एक वीडियो बना के दे दूँ। तो आज के इस वीडियो में आ, मैं आपको यही बताऊँगी जो आपके क्वेश्चन उनके ही आंसर दूँगी। तो सबसे पहला क्वेश्चन यही कि मैं अभी कहाँ रहती हूँ ससुराल में या मायके में? तो मैं अभी अपने ससुराल में ही रहती हूँ। अब तो एक साल होने वाला है। मैं अपने मायके जाती हूँ कभी कभी मतलब अभी मैं जुलाई में गई थी अपने घर दिल्ली। मेरा ससुर मायका दिल्ली में है और अभी मैं अपने ससुराल में ही रहती हूँ क्योंकि अभी अनाया भी छोटी है और जब से उम्मीद ही गए तो हमारे घर में आ, मतलब बहुत ज़्यादा एक ऐसा माहौल था कि घर में कोई खुश नहीं हो सकता था ऐसे माहौल में सब दुखी रहते थे लेकिन एक अनाया ही ऐसी वजह थी जिसकी वजह से हमारे घर में सब उसी में बिज़ी हो जाते थे और उसको देखकर सब खुश होते थे। तो ऐसा लगता था कि जैसे उनकी कमी अनाया के द्वारा पूरा पूरी हो जाती है। तो मुझे भी लगता था कि अगर मैंने अपने हस्बैंड को खोया है तो मेरी फैमिली वालों ने भी अपने घर के बेटे को खोया है। तो जिस तरीके इस तरीके से अनाया में ही वो शायद अपने बेटे को देखते होंगे। तो मैं भी, मैं, मेरा भी फ़ैसला फिर यही था कि मैं भी यहीं पर रहूँगी और मुझे यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है रहने में, सब कुछ अच्छा है, मेरी फैमिली बहुत अच्छी है और वो सब मुझे अच्छे से रखते हैं। ऐसा नहीं है कि अब उनका बिहेवियर मेरे लिए चेंज हुआ हो, जैसा पहले था वैसे ही अभी है तो मुझे यहाँ भी ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो लेकिन फिर भी आ, बहुत लोग बोलते हैं कि मतलब मोस्टली होता क्या है कि अगर किसी के साथ ऐसा हादसा हो जाता है किसी भी लड़की के साथ तो वो ज़्यादातर लड़कियाँ अपने मायके में रहने लग जाती हैं। लेकिन मैंने ऐसा फ़ैसला नहीं लिया। मैंने सोचा कि मुझे यहीं रहना है अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे और आगे फ्यूचर का तो कुछ कह नहीं सकते लेकिन फ़िलहाल मैं अपने ससुराल में ही रहती हूँ। तो बहुत लोग मतलब सोचते हैं कि क्या मुझे अभी यहाँ रहना चाहिए। मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं और रिलेटिव्स हैं जो मेरे मायके साइड के हैं या फिर मेरे फ्रेंड्स हैं जो यहाँ के भी हैं, वो सब मुझसे पूछते हैं कि मतलब हमेशा पूछते हैं कि तुम यहाँ पर ठीक से तो हो, तुम्हें कोई दिक्कत तो नहीं है, तुम्हें वहाँ रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए। अब तुम्हें ससुराल में नहीं रहना चाहिए, तुम मायके शिफ्ट हो जाओ, ऐसा बोलते हैं। लेकिन मुझे लगता है मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है और मेरी दोनों फैमिलीज़ हैं तो मैं यहाँ पर अभी रहती हूँ और अपने घर भी जाती रहती हूँ तो मुझे यहाँ अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और रही दूस, बात दूसरे क्वेश्चन की कि मैं अभी क्या करती हूँ तो मैं अभी यहीं से अपनी स्टडी कर रही हूँ कंप्लीट, क्योंकि मेरी स्टडी अभी कंप्लीट नहीं हुई थी और अभी मैं यहीं से अपनी स्टडी कंटिन्यू कर रही हूँ। तो अभी जॉब वॉब का कुछ ऐसा है नहीं, अभी सिर्फ मैं अपनी स्टडी कर रही हूँ। और इस ईयर मतलब दो तेईस में मैं जॉब के लिए अप्लाई करूँगी। और अभी तो क्योंकि अभी अनाया भी छोटी थी तो इसलिए मैंने जॉब की तरफ़ ध्यान नहीं दिया और मेरी फैमिली वालों ने भी कहा कि अभी तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है अभी ऐसे मतलब अभी तुम टाइम ले लो, अभी स्टडी कंप्लीट करो उसके बाद तो मुझे अभी ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब अगले साल देखेंगे जॉब वगैरह के लिए और बाकी तो अभी सब कुछ चल ही रहा है, उनकी कमी तो कोई पूरी नहीं कर सकता, लेकिन सब भगवान के हाथ में है, जो होगा देखा जाएगा। तो और अब जो आगे होगा वो भी आपको वीडियोस के द्वारा, मेरे ब्लॉग के द्वारा आपको पता चलता रहेगा। तो और अगर आप सभी अनाया के क्यूट क्यूट वीडियोस देखना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर उसे फॉलो कर लें, अनाया राजपूत के नाम से उसकी आईडी है और मैं मेंशन कर दूंगी और आप लोग अगर चाहते हैं तो आप उसे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं। और आज के ब्लॉग को भी यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं अपने नेक्स्ट ब्लॉग में, जब तक के लिए बाय बाय।